भगवान के दाननात की कपाट खुलने और पंच मुखी चल विग्र उत्सव डोली के उखिमट से कैलाश रवाना होने की तिथी घोशित होने की सभी तैयारिया शुरू कर दी गई हैं कपाच खुले और उस्सव डोली के धाम रवाना होने की तिथी महाशिवरात्री पर घोशित होगी इसी दोरान उंकारेश्वर मंदिर में विद्वान आचारियों बद्रिकेदार मंदिर समिती के पताधिकारियों अधिकारियों की मौजूदगी में तिथी घोशित की जाएगी मंदिर समिती द्वारा उंकारेश्वर मंदिर को आठ क्विंटल गिंदी के फूनों से सजाने की तयारियाज शुरू कर दी गई है साथी महाशिवरादी पर उंकारेश्वर मंदिर में भंडारी का आयोजन करने वाले दान्यों ने उखिमत की और रुक कर दिया है दिन द्वादस जोतिलिगों से भगवान के दार नाजी को कपाड खुलें कि तिथी घोसित होती है अठारा फरवरी के दिन महा सिवरात्री है उस दिन प्रातक काल में भगवान स्री केदारेश्वर जी का दुति केदार भगवान मदमेश्वर जी का ओमकारीश्वर जी का महावशिक पूजन के बाद जो है ठीक साड़े नव बजे भगवान स्री केदारना जी के दिब गद्य अस्तलि में पंचांग गर्णा के अनसार प्रधान पूजारीजी यहां के धाम के श्री एक हजार आठ जगुत गुरू रावल जी के समुक यहां के हाका कुदारी वेद पाठी यहां के ब्रहमन लोगों के और यहां के समस्त जो मंदिर समिति करमचारी हैं इस गाओं के सभी लोगों के समुक यहां तिथी खोशित की जाई है